दोस्तो नॉर्थिस्टन लोग जो है वो अक्सर नजीर बन जाते हैं नॉर्थिस्टन जैसे ही कहता हूँ नॉर्थिस्ट का नाम जैसे लेता हूँ न चेहरे पर इस्माइल आ जाता है क्योंकि जो नॉर्थिस्टन लोग है वो करते ही कुछ ऐसा कमाल है भाई आपने देखा होगा अगनिपत के नाम पर बिहार में, यूपी में किस तरह से हरियाना में प्रोटेस्ट हो रहे हैं कहीं पर तो ट्रेन जलाए जा रहे हैं लेकिन नौर्थिस्ट के जो लोग है वो सांत बैठे वे हैं और वो सांती से अपना बात रख रहे हैं अपने चैनल आपको इस वीडियो में बताऊंगा अलो हाई नमस्ते मैं हूँ आपका दोस दिलिफ शर्मा और मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल एडी जैबपायर में तो चलिए दोस्तो वीडियो को सुरू करते हैं लेकिन वीडियो को सुरू करने से पहले आपको बदा दू कि भाई अगर आप चाहते हो मुझसे बाती करना तो आप इंस्टाग्राम में मुझे मैसेज कर सकते हो वहाँ पर मैं reply देता हूँ और साथ साथ अगर आप vlogs दिखने में इंट्रेस्टेड हो तो आप मेरे vlogging चैनल को भी चैक कर सकते हो लिंक की डेस्क्रिप्शन में तो चलिए दोस्तो वीडियो को सुरू करते हैं तो दोस्तो नॉर्थीस्ट जो है इडिया को शॉक करने का कोई भी मौका नहीं छोडता है हमने देखा है बहुत सारे सेक्टर्स वैसा हुआ है गेमस इन स्पोर्स आप नैशनल गेम की अगर बात करोगे ना तो नैशनल गेमस में भी जो है वो नॉर्थीस्ट वाले सबको पचार जाते हैं और उसके साथ साथ भाई हाँ एक हरियाना स्टेट है जहां पर बहुत सारे सपोर्समैन निकलते है लेकिन नॉर्थीस्ट भाई कहीं से भी किसी भी एंगल से कम नहीं है तो गेम के सेत्र में भी ये काम कर रहे हैं और उसके बाद हमने देखा है कि किस तर से reality source जो है, वो हाल ही कि कुछ सालों में नौर्थिस्ट वालों नहीं कबजा करके रखा हुआ है, और ये जो नौर्थिस्ट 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 न, ये अब इंडिया के हर किसी के जुबान पर आता जा रहा है, इस बार भी D.I.D. Little Masters है, उसमें top 5 में से, भाई, 5 candidates में से, आप सोचो, तीन तो सिर्फ नौर्थिस्ट से हैं, वाउ यार, तीन candidate नौर्थिस्ट से हैं, जिन में से 2 tribal candidates हैं, जो नौर्थिस्ट से हैं, और एक गोर्खा community, जो नौर्थिस्टेन स्टेट्स में रहते हैं, उसको बिलॉंग करने वाली है, जिसका की नाम आध्यस्री है, आप छोटा सा performance आध्यस्री का देख लीजिए, तो गाईज, ये थी आध्यस्री, इसको देखा होगा, आपने बहुती क्यूट सी लड़की है, और ये नौर्थिस्टेन स्टेट, असाम में सिलापतार नाम का एक जगा है, उस जगा को बिलॉंग करती है, और ये गोर्खा कम्यूनिटी से आती है, इसकी अगर बात की जाए, तो जजेस्से काफी ज़्यादा प्यार करते है, QTC बंदी है, बहुत छोटी सी है, तो इनको बहुत ज़्यादा प्यार मिलता है, साथ-साथ इनका dance performance भी बहुत अच्छा है, तो आप चाहे तो इनको winner बना सकते हो, भाई हमारे पास choice है, हम तो बहुत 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 लोग है, ना हमारे पास choice है, तीन choice हमारे पास है, उसके बाद जो दूसरी candidate हमारे पास है, उनका नाम है अपुन पेगू, अपुन पेगू, ये भी North East की tribal community को बिलॉंग करने आप देख तो लो एक clip, इनकी अगर बात की जाए, तो starting में इनमें थोड़ी सी कुछ कमिया रही होंगी, लेकिन बाद के समय में इन्होंने अपने आपको बहुत ज़्यादा सुधारा है, और उसके बाद scores भी points भी जो मिले हैं, वो कमाल कमाल के points मिले हैं, तो भाई, इनका जो dance है, वो भी कमाल का dance है, आप लोग सायद देखी रहे होंगे, तो आप अगर चाहते हो, तो असाम की इस बेटी को, जो की tribal community से belong करती है, और tribes के अगर बात की जाए न, तो वो जो है, बहुत सारे tribes ऐसे हैं, जो गरीबी रेखा के नीचे रहते हैं, तो इनको उपर उठा अगर अगर अपन पेगू की बात की जाए, तो मुझे नहीं मालूम इनका family background कैसा है, लेकिन भाई, support की जरूरत तो जरूर है, इसलिए नहीं कि वो किसी गरीब family को बिलोग करती है, भाई, इसलिए भी support की जरूरत है, क्योंकि she is a very nice dancer और कमाल की performer है, और उसके बाद भाई 39 से जो है, और कमाल की dancer है तो जिताना जरूरी है, तो आप अपन पेगू के लिए भी अपना vote दे सकते हैं, choice है हमारे पास, भाई, choice है हमारे पास, और जो तीसरा बंदा है जिसकी मैं बात करने वाला हूँ, कमाल का dancer, कमाल का performer, नबजित नरजारी, ये भी आसाम की है, और इनका जो जगह है ना, इसमें बहुत सारा confusion हो रहा है, कोई कह रहा है, गोलागाट से, कोई कोई और से बता रहा है, तो मैं जगह पर नहीं जाओंगा, लेकिन इतना आपको बता दू कि ये आसाम के हैं, और बोडो ट्राइब, जो है, आसाम का बोडो ट्राइब, उसको follow, म इसमें बहुत ही अच्छी है आगती है, गांकी है, वो तो आउटस्टाइनिग है, इसका डांस कोई से स्कूल कंटीनू नहीं हो पा रहा था, पापा ने बोला, हम लोग इतना दूर भेज नहीं पा रहे है, बस का जो किराया होता है, वो भर नहीं पा रहे है, फिर स्कूल मैंने बोला, अगर मैं इसको अपना साथ रख लो, तो आप लोग का कुछ प्रॉब्लेम होगा, मेरा घर से में पढ़ाओंगी, फी भी में खुदी भरूंगी, दिविका नवजीत को दांस फ्री में शिखाती है, खाना पीना, इसकुल जाना, सब ध्यान रखती है, एतना क कमाल के डांसर, तो इनके डांस के दिवाने भी सारे जजेज है, और साथ-साथ मैं तो हुई, तो ये जो है, ये हमारे पास थर्ड चॉइस है, और इनकी अगर बात की जाए ना, तो मुझे, मुझे परसनली ऐसा लगता है, मेरी तरफ से अगर वोट की बात की जाए, तो मै जो है, मैं नहीं बताऊंगा, छोड़ो, आपके उपर छोड़ देता हूँ, किसको देना है, लेकिन नवजित की अगर मैं बात करूँ, तो नवजित जो है, वो अपने घर से दूर रह रह रहे है, उनके पापा कहते-कहते रो जाते है, कि हमें अपने बच्चे को अपने से दूर रखना पर रहा है किसी उनकी जो dance teacher है वो उनके साथ ही रह करके पढ़ाई भी करते हैं और dance भी सिखते हैं तो ऐसे बंदे को मुझे जहां तक लगता है तो इनको vote देकर के अगर हम जिता देना तो ये भी uplift जरूर हो जाएगे बहुत सारे लोग कहेंगे भाई इनको vote द किसी के अंदर खूबी है कोई कुछ कर सकता है तो उसको support क्यों नहीं किया जाए जबकि उस support के लिए आपको पैसा भी नहीं देना है हाँ बहुत सारे लोग पैसा देने के लिए हिचकिचा सकते हैं तो यहाँ पर पैसा भी तो नहीं देना है तो क्यों नहीं support कर सकते हैं हम इन तीनों candidates का और मैं आपको बताओ कि देखो तीन-तीन candidates हमारे North East से हैं Assam से बिलॉंग करते हैं जिन में से दो जो है वो tribal community से बिलॉंग करते हैं एक गोरखा community से बिलॉंग करती हैं तो इन तीनों के हमारे पास तीन-तीन choice है इन तीनों में से आपको किसे जिताना है आप उसे जरूर वोट कीजिएगा मेरा वोट भी तीनों में से एक को दो को जरूर जाएगा क्योंकि एक-एक वोट एक इनसान दो वोट कर सकता है तो मैं दो को जरूर वोट करने वाला हूँ और मेरी तरफ से कोशिस ये रहेगे कि जिनको मैं वोट करूँ वो जीत जाए तो भाई आप क्या सोस्ते हो आप किसे वोट कर रहे वाले हो किसे जिताने वाले हो उनके performance के according क्यूंकि हमारे पास 3-3 candidate है न नौर्थिस से असाम से तो आप किसी को भी जिता सकते हो तो जिसको जिताना है आप उसको जिता है भाई यही बताने के लिए वीडियो बनाया था वीडियो कैसा लगा जरूर बताएगा और अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक करके कमेंट करके आप क्या सोचते इस बारे पर जरूर बताएगा दोस्तों अभी चलता हूँ मिलूँगा नेक्स वीडियो में लेकिन जाने से पहले आपको बता दू कि भाई अगर आप चाहते हो मुझसे बाते करना तो इंस्टाग्राम में बाते कर सकते हो लिंक डिस्क्रिप्शन में और साथ-चाहत अगर आप व्लॉग में इंट्रेस्टेड ओ तो मेरे व्लॉगिंग चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो लिंक डिस्क्रिप्शन में अभी चलता हूं मिलूँगा नेक्स वीडियो में कुछ नया है कुछी ट्रस्टिंग लेकर तब तक के लिए बाबाई जय हिंद जय भारत